हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूनिवर्सल स्टडी में। मेरा नाम है Prince Shaniya. UGC NET JRF का डीआईसी क्वेश्चन है, Pie Chart से क्वेश्चन है ये, मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। दो ही क्वेश्चन मिलेंगे आपको, या तो डिग्री में आपको दिया जाएगा एक, एक सर्कल में, या तो आपको डिग्री में क्वेश्चन दिए जाएंगे या फिर परसेंटेज में। अब दो ही क्वेश्चन मिलेंगे दो ही टॉपिक पर। पहला टॉपिक है आपका और दूसरा टॉपिक नेक्स्ट वीडियो में आपको मिल जाएगा। अगर आपको और वीडियो देखनी है डीआई की तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, UGCNET/JRF की प्लेलिस्ट है। तो यहाँ पर एक बिल्डिंग बनाने के लिए, यानी कि एक घर बनाने के लिए कितना खर्चा हुआ है। स्टील पर 36%, ये स्टील पर 36%, सीमेंट पर 72%, ब्रिक्स यानी कि ईंटें पर 54%, मिससेलेनियस यानी कि एक्स्ट्रा जो भी छोटा मोटा खर्चा मिससेलेनियस 108% और लेबर पर 90% खर्च हुआ है। स्टील का जो मटेरियल आया वो 36% डिग्री आया, यानी कि डिग्री में बांट रखा है इन्होंने, परसेंटेज में। अगर परसेंटेज में पूछे तो 100% होता है टोटल, अगर डिग्री में पूछे तो ये आपका 360 डिग्री होगा टोटल आपका 360 डिग्री में। अगर इनका सभी का योग करेंगे तो आप 360 डिग्री हो जाएगा, योग करने की आवश्यकता नहीं है आपको। तो क्वेश्चन नंबर देखिए, the mean of the expenditure is on, यानी कि आपसे एवरेज पूछा है, एवरेज किसका एवरेज होगा, यानी कि आपको 360 कितने हैं यहाँ पर टोटल 360, एवरेज पूछा है इसका 360, सभी का टोटल करेंगे तो 360 होगा, आप ऐड करके देख सकते हैं। और कितने यहाँ पर खर्चे हैं, 1 2 3 4 5, टोटल 5 खर्चे हैं, तो 5 से आप डिवाइड कर देंगे, पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच दूनी दस, सेवेंटी टू परसेंट आपका क्या हो जाएगा सीमेंट। बी पर क्या है, 72 डिग्री पर क्या है बी, सीमेंट का आपका एक्सपेंडिचर मीन होगा ये आपका, यानी कि एवरेज क्या है सीमेंट है आपका। The ratio expenditure on steel, cement and bricks, यानी कि स्टील, सीमेंट और ब्रिक्स का आपसे एक्सपेंडिचर पूछा है, खर्चा कितना होगा।
स्टील, सीमेंट, ब्रिक्स। तो स्टील का 36 रेशियो, सीमेंट का 72 रेशियो, इसके बाद ब्रिक्स 54। तो यहाँ पर आप डिवाइड कर देंगे, यहाँ पर 28 से 18 से, सॉरी 18 से आप तीनों को डिवाइड कर सकते हैं। एटीन टू ज़ा थर्टी सिक्स, एटीन थ्री ज़ा एटीन फोर ज़ा सेवेंटी फोर, एटीन थ्री ज़ा फिफ्टी फोर। यहाँ पर रेशियो क्या बना आपका 243। तो 243 रेशियो किसमें है, कौन सा ऑप्शन आपका सही है? ए ऑप्शन आपका सही होगा, 243। Next question, the highest expenditure percentage is, यानी कि हाईएस्ट परसेंटेज किसमें आपका एक्सपेंडिचर किसका है, सबसे ज़्यादा परसेंटेज किसमें खर्च हुआ है। तो सबसे ज़्यादा किसमें खर्च होगा आपका, यानी कि जिसकी ज़्यादा डिग्री है, 108 डिग्री आपका मिसलेनियस खर्चा है, तो आपका 108 डिग्री आपका मैक्सिमम इसी का होगा परसेंटेज। तो परसेंटेज को 108 को परसेंटेज में बदलेंगे तो 108 डिवाइड कितना 360, यानी कि टोटल कितना होगा इंटू 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका परसेंटेज में आ जाएगा एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कट, 36 डिवाइड करेंगे 108 तो 3 टाइम्स में आपका 108 कट जाएगा, 3 टेन इंटू थर्टी परसेंट। तो आपका एक्सपेंडिचर मैक्सिमम एक्सपे-, मैक्सिमम मिसलेनियस खर्च किस पर हुआ है, थर्टी एक सौ आठ डिग्री खर्च हुआ है मिसलेनियस पर। कितना परसेंट हुआ है, 360 डिग्री है आपका, 360 ओ 30% आपका खर्च हुआ है। तो बी ऑप्शन आपका फिफ्थ का बी ऑप्शन होगा सही। What part of expenditure on labour in respect of total expenditure, यानी कि आपका जो लेबर पर खर्च हुआ है वो टोटल एक्सपेंडिचर का कितना हिस्सा खर्च हुआ है। लेबर का खर्च कितना है 90 डिग्री और टोटल एक्सपेंडिचर कितना है 360। तो यहाँ पर कुछ भी मल्टीप्लाइंग नहीं करना है क्योंकि पार्ट पूछा कितना हिस्सा आपने लेबर पर खर्च करा है, नाइन फोर ज़ा, तो ये वन बाई फोर पार्ट आपका खर्च हुआ है किस पर, लेबर पर खर्च हुआ है। तो यहाँ पर कौन सा सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा।
Of the total expenditure the percentage of expenditure on steel and bricks together is, यहाँ पर टोटल एक्सपेंडिचर यानी कि टोटल खर्चे का परसेंटेज ज्ञात करना है expenditure on steel and bricks का। ब्रिक्स का यानी कि ईंटें और स्टील का जो मटेरियल आया है उस पर कितना खर्च हुआ है टोटल परसेंट टोटल का। तो यहाँ पर स्टील आपका कितना है 36 और ब्रिक्स है आपका 54, टोटल कितना है 360। मल्टीप्लाई कर देंगे 100 से तो आपका परसेंटेज में बन जाएगा। 54 प्लस 36 को ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा 90 डिवाइड 360 मल्टीप्लाई 100 से 90 डिवाइड 90 से 36 को डिवाइड करेंगे तो 4 टाइम्स में आपका ये चला जाएगा। तो 4 को 100 से, 100 को 4 से डिवाइड करेंगे, 100 मल्टीप्लाई में क्योंकि 100 भी तो है, तो 4 टाइम कितने 25 टाइम में आपका 100 भी डिवाइड हो जाएगा। तो ये आपका टोटल खर्चा कितना हुआ ब्रिक्स और स्टील पर 25%, 25% आपका खर्चा हुआ किस पर, स्टील और ब्रिक्स पर। कौन सा सी ऑप्शन आपका सही है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों को शेयर करिए और आप दूसरी वीडियो हमारी आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। Thank you for watching this video and subscribe my YouTube channel.